हेलो प्रेंट्स आप सबका आपके चैनल में स्वागत है आज हम पढ़ेंगे प्रस्थनावली 1.3 जिसके अंदर हम सिद्ध करेंगे कि कोई सिंख्या अरपरी में है या नहीं है तो यह अपना नियूश्विलेवर्स के एकॉर्डिंग है इससे परहले अगर आप हमारे चैनल जरूर कीजिए और अपने दोस्तों को अधिक से अधिक शेयर कीजिए और आप वीडियो को प्रीज अं तक देखिए तभी देखने का मज़ा आएगा अप देखिए अपने सवाल है कि सिद्ध कीजे की रूट 5 एक अपरी में ही संक्या है तो इसमें हमें क्या करना दिको ज परिमे देखते हैं परिमे संख्या क्या होती है परिमे संख्या जिसको हम क्या करते है पी बटा क्यू जहां क्यू नौट इकुल टू जीरो यह इसकी परिबास्ता है एक चीज ओर है इसके इंदर इनका जो पी वैं क्यू का HCF जो होता है वो क्या होता है एक होता है इनका मैस्टर पर महत्व समा पड़ते है पी योद्यू का एक होता है उसको हम परिमे संख्या कहते हैं यह आपकी परिमे संख्या की परिबासा में हमें पता है अब हम क्या करते हैं माना की रूट पांच माना रूट पांच एक परिमे कि यह को इंधर मालता है यह एक जब यह रूड़ पांच इस प्रकार का सवारों सी कि मैंता है यह बड़े नंबर के सवाल के अंदर आएगा पांच एच्छे नंबर यह प्रस्ट आते हैं उनके अंदर आता है बहुत ही आसान देखे आप अगर यह परीमेर सिंग्या हमने माना आए तो हम क्या करते हैं इसको पी बटा क्यू के रूप में लिखते हैं जहां क्यों नोड इकोल डू जीरो यानि थोड़ी दोड़ी इस बोलते रही है अगला एक्जैमिनर आप लिखते रहे हैं तो एक्जैमिनर भी आपका संतुष रहेगा अच्छे कुछ आता है अगर यह परीमेर सिंग्या है यह आपने पी परीमेर मान लिया हम क्या कहते हैं दोनूं को अउतक्षों का वर्त करने हैं दोनों पक्ष हैं उनका हम वर्त करते हैं अपने पास चैले हैं इसनल पांश देएगा इधर lp225 इकाछ अचतुश क्वायर आप अपने पास देगी इसिगूफ स्कॉरे 405 क्यू स्क्वायर है अब इसको हमने इस प्रकाश से लिख दिया देखिए इसका मतलब यह है कि जो आपका पी स्क्वायर है पांच से विभाजित है क्या है पांच से विभाजित है यह आपका पांच से विभाजित हो गया इसके साथ समचा रखते हैं पी जो है पी पांच से विभाजित होगा यह प्रीमे अपनी देर की किताब में यह प्रीमे भी है कीकिव स्क्वायर या कोई स्क्वार्स कि विभाजित होती है उसका वल्ग-मूल بھی प्रिभाजित होता है इस रियो कि जो पांच ठीक है P is equal to 5R हम लिख देंगे तिरह हम क्या करते हैं दोनों इसको हम समीकर नमबर एक का नाम दे देते हैं इसको क्या करेंगे समीकर नमबर एक यहां लिखते हैं दोनों पक्षूं का वर्ग करने पर अपने पास P स्क्वार देगा इधर 5 का स्क्वार अपने पास के जगा 25 और R का स्क्वार ठीक है यहां से भी हम क्या करते हैं यहां से P स्क्वार दा P स्क्वार दाब अपने पास समीकर नमबर एक से हम क्या लिखते हैं समीकर नम एक से अब आप यह देख रहे होंगे कि यहां पांच R क्यों लिखा इसलिए लिखा यहां भाग चला रहता कोई R भी एक पुर्णांग हो गया क्या हो गया भाग देने के वाद कोई स्नुक्या आएगी वो भी क्या रहेगा R भी आपर क्या है यहां कोई पुर्णांग हो गया और पी और क्यू भी आगे क्या है पुर्णांग है कोई सरी पुर्णांग हो सकते हैं पुर्णांग है इसलिए भार दिदें पर उसकों क्या आती है उसकों आर पुर्णांग से लिखते हैं इसलिए हमने इस प्रकार से लिखा अब यहां पर हमने इस प्रकार से लिख लिए अ अब की पास क्या है पांच Q-square पांच Q-square is equal to 25 R-square ठीक है और इसको हम लिशकते हैं Q-square is equal to 5R-square ठीक है यह 5 और 25 कटेए इदर आपर 5 कट गया इदर 5 कट गया यहां पर 5 रहए आपने 5 इस हसाप सेब कैसे पर ये क्या है अपर क्यूं स्क्वाय है पांच से विभाजित होता है ठीक है और यह पहलेगा फिर क्यूं है जो पांच से विभाजित है ठीक है अब देखिए यह आपकी समिकार गया हुई दूसरी होई एक और दूसरे देखिए समिकार एक यह पांच से विभाजित पी और क्यू भी पांच से विभाजित है अब दोनों का हम क्या लिख सकते हैं देखिए पी वे क्यू पांच से विभाजित है कि यानि कि इसका क्या हुगहे मैसर प्यार प्यांच से फिर्फ का ने प्यांच व्यूंगा पांस से हो गया लेकिन जो क्या है अंनि असका उल्ट है हमने माना प्रिमेर सिंधिया पी क्यों है और क्या मैंसे भी क्या होना चीए एक होना चीए लेकिन यह पांच आ रहा है अते है हमने माना वहर गलत है अते है रूट पांच है परीवेई संख्या है यही हमें से दिखाना है आप इससे कॉपी में नोट डाउन कर लिए आप स्किन सोट भी ले सकते हैं इसका ताकि आपको पढ़ने दूसरा प्रस्न है ना कह रहा है जिख कीजे कि तीन प्लस दो रूट पांच il एक परी ने संख्या है पहले में आपको बता दो क्च परी ने संख्या क्या होती है इनका एक होता है यह दो रूर चीज़ अपने को ज्यान में रखने हैं और जो अपने को दे रिखा है अब जो अपने को यहां पर दे रिखा है एक परीमेरी हम क्या उसका उल्टा मानते हैं यह स्टिप्स आपको करने ही है माना तीन प्लस दो अंडरूट पांच एक परीमेरी संख्या है ठीकर दोसरे क्या है यह परीमेरी संख्या हमने इसको मान लिया है तब हम क्या लिखते है इसको पी फीन है यह स crack पर दो अंडरूट पांच अब पर बटा क्यू की रूपए में हम लिखेंगे जहां क्यू not equal to zero हो मुखा आपना अब हम क्या करते हैं इसको उदर पक्सांतरन करते हैं यह तीन है तीन को हम पक्सांतरन करेंगे पक्सांतरन करने पर अपने पास दिखिए यह दो अंडर रूट पांच बरावर अपने पास P पक्यू यह 3 दर सक उदर पास कर जाएगा इसको परीवें सिंप्या तो किसी थीम्हां दिखिए यह परिमे इस सिंप्या में से परिमेस परिमेई सिंख्या को परिमेई सिंख्या से भाग गरने पर परिमेई सिंख्या आएगा ठीक है लोग तो यहां हम लिखते हैं लूट पांच यह अपने पास क्या है पूरी की पूरी परिमेई सिंख्या है अब देखेंएगा यह भी परिमेई सिंख्या है क्या है यह वाली अपने पांस क्या है संक्या ऑफ तेके हम जानते हैं रूड पाँस रूड पाँस एक प्रमी संक्या है ठीक है यह आप जो थरसुन नमबर एक करेंगे उसमें हम सिध्ध कर चुके हैं आप सिफले वीडिवा देखे कि деся-वग पांच एक परी में सेंगा है तो इससा vidare आप से हम क्लिखते कि रूट पांच इप नहीं हो डिखने कि यह हमने हो हौर भार हो सकती है लिएयर क्या थूरों पर हो सकती है यह नहीं होसकती है थो हम क्या डिखी हैً यहांप अतर हमने माना या भी हम लिखते हैं हमने माना या हम लिखते हैं हमारी अवधारना क्या है अवधारना यह माने कि माना 3 प्लस 2 रूट 5 एक परिमेशन क्या है हमारी अवधारना गलत है लेकिन या गलत सा इसी दो हुए है अर्थे हम यह लिखते हैं कि आपका 3 प्लस 2 रूट 5 एक एक परिमेशन क्या है ठीक है यह यह आपका सिद्ध हो गया अगर का तीसरा क्वेशन है कि सिद्ध गीजे कि निम्लेकर संग्या एक परिमेशन क्या है उससे पहले मैं आप कुछ बताना चाहता हूं कि देखिए अपने पास क्या है कोई भी परिमेशन क्या है परिमेशन क्या है हम पी बटा क्यू के रूप में लिखते हैं के और इसका व्यूत करम अगर हम लिखते हैं तो यहां पर क्या है पी और क्यू पूर्णांग है आपके और क्यू नॉट इक्वल टू जीरो यह अपना तब हम इसको परिमेशन क्या है कियते हैं इसका व्यूत करम पहेंगे अपने पास क्यू बटा पी हो जाएगा क्या रहेगा पी वाटा क्यों बटा पी किसी भी परीमेई संक्या होती है उसका उल्टा भी हमेशा परीमेई संक्या ही होता है सिवाई एक के जीरो के, इस जीरो बटा एक परीमेई संक्या है, ये परीमेई है, जबकि इसका विर्कम एक बटा जीरो परीमेई नहीं है, और ये आप परीबाशित है, मैंने सवाल करने से पिर फिर ये क्यों बताया, वह भी हम सवाल करते हैं, उसमें मालन चल जाएगा आपको, जिसे आपका पहला कोशिन देखा है, वन अंप उन अंडर दी रूट टू, ठीक है, तो अब हम क्या करते है, ये आपका, जिसको हमें ए परीमेई से दिखाना है, ठी कि एक बटा अंडरूट दो परिवेश संख्या है तब हम यहां पे लिखते हैं एक बटा अंडरूट दो पी बटा क्यू कोई पुणांग होगे जांक यू आपका नौटी कुण पुणांग है आपका इसको इसको लिख सकते हैं अब हम क्या करते हैं पूर्भ करने चल अब में ने पूर्ब तो अपने पास दो बटा एक पूर्ट यह पिद्धिया और यह आपकी पास क्या है यह परिमेश्म क्या है अब यह चीज शामने आती है हम जाने इसको मियर थे लिखते हैं देखर अपना कि रूट दो बड़ाबर Q बटा पी लेकिन रूट दो क्या है एपरी में सिंक्या रूट दो है यो एपरी में सिंक्या है तो परी में सिंक्या और एपरी में सिंक्या बड़ाबर नहीं हो सकती यह दो रूब रावट नहीं हो सकते हैं तो हम क्या दिखेंगे अटा है अंदर एक बटा अंदर रूट दो एक परपरी में संख्या है ठीक है दो अब इसका जिसे की दूसरा कोश्चन है जो अपना जो दूसरा कोश्चन है इसी का साथ अंदर रूट पांच सबके अंदर जिसे मानते हैं अब यहां पर भी मानेंगे माना साथ अंदर रूट पांच एक परई में संख्या है ठीक है अब हम इसको इस दिखार से लिख सकते हैं पी बटा क्यू जाँ पी और क्यों पुर्णा के और क्यू नॉट इगल टू जी रो है यह हम यहां पर लिखेंगे अब इसके बाद लिखने के बाद अपने पास क्या रहे हैं रूट पांच इस इगल टू पी बटा यह साथ जो है यहां नीचे गुणा मिच्णा जाएगा तो साथ क्यू हो जाएगा ठीक है यह आपका क्या परिमेग है देखें है आपका परिमेग हमने माना पी बटा क्यू जो परिमेग सिंगा होती है पी बटा क्यू के रूप में होती है तो 7 एपट परीमें है जब कि रूट पांच क्या है एक एप परीमें यहाँ बीऑबल्ट क्या है एप मरी है अब द Partnership ग्राइं कभी बर्वर नहीं हो सकते क्यों कि यह तो परीमेieważ ग्राइन और परीमेई और परीमेई कभी बढ़ नहीं हो सकती है हम जानते हैं रूट पांस परीमेई है हम लिखते हैं साथ रूट पांस भी अपरीमेई संख्या है ठीक है इससे परीमेई संख्या के रूप में मान लेते हैं तो परीमेई पांस क्या पी बटा क्यूं के रूप में संख्या को हम लिख सकते हैं लिखने के बार कुर अपने पास क्या है इधर च्छ च्छ को हम क्या करने हैं च्छ का पक्षान है ठीक है यह आपके पास क्या लेगा पुरी-पुरी परिमेई संख्या हो गई है यह भी परिमेई संख्या जबकी हम जानते हैं कि अंडरी रूट दो एक परिमेई संख्या है अते अंडरी रूट दो पी बड़ा क्यू माइनर से कभी बराबर नहीं हो सकते हैं कभी बराबर नहीं होंगे अते यह इंप्लाइगे अपना कि 6 प्लस अंडरूट दो 6 प्लस अंडरूट दो एक एप परिमेई संख्या है अगर आप हमाज चैनल पर नए है तो हमाज चैनल को सब्सक्राइब जरूब कीजिए अपने अधिक से लिख दिक दोस्तों को सेर की दिए और आप नोट रूबुक में इसको साथ साथ में नोट करते हैं यह ताकि आपकी प्लेक्टिस अच्छी बन जाए आप य और वीडियो को अधिक से दिस सेर कीजिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए जाएगें जाहिए बारत